अध्याय दो, श्लोक 46, भगवत गीता। यावान अर्था उदपाने सर्वतः संप्लुतोदके तावान सर्वेषु वेदेषु ब्राह्मणस्य विजानतः। अनुवाद। पानी के एक छोटे से कुएं से जो भी उद्देश्य पूरा होता है वह स्वाभाविक रूप से एक बड़ी झील द्वारा हर तरह से पूरा किया जा सकता है। इसी प्रकार जो पूर्ण सत्य को जान लेते हैं वह सभी वेदों के उद्देश्य को भी पूरा करते हैं। व्याख्या। श्री कृष्ण कह रहे थे कि जैसे एक छोटे कुएं के पानी से नहाने से जो आनंद मिलता है वही आनंद स्वाभाविक रूप से एक बड़ी झील के पानी से नहाने से भी मिलता है, परंतु अनेक गुना ज्यादा। उसी प्रकार जो ज्ञान वेदों द्वारा मिलता है वही आनंद स्वाभाविक रूप से पूर्ण सत्य को जानने से भी प्राप्त होता है, परंतु अनेक गुना ज्यादा। अर्थात जो सीमित में मिलता है वही असीमित में भी स्वाभाविक रूप से मिल जाता है। इसलिए असीमित के लिए सीमित को छोड़ने में भय की कोई आवश्यकता नहीं होती है, परंतु सीमित के लिए असीमित को छोड़ना बहुत खतरनाक होता है। इसी तरह पूर्ण सत्य के ज्ञान के लिए वेदों को छोड़ना पड़े तो कोई चिंता की बात नहीं है, क्योंकि जो वेदों से प्राप्त होगा वही अनंत गुना अधिक पूर्ण सत्य के ज्ञान से भी प्राप्त हो ही जाएगा। ज्ञान वह है जो बिना स्वयं के अनुभव के प्राप्त नहीं होता है, परंतु वेदों में जो ज्ञान वर्णित है वह स्वयं अनुभव किया हुआ नहीं, किसी और द्वारा अनुभव कर वर्णित किया हुआ होता है। वेद कुएं की तरह हैं, वे हमें उसकी झलक दिखाते हैं जो अनंत है, इस आशा में कि इस झलक को देख कोई आध्यात्म के अनंत सागर में उतर जाएगा। उस असीमित, उस अनंत को अनुभव करने के लिए वेद इसलिए नहीं होते हैं कि हम इनमें लिखे ज्ञान को संपूर्ण समझकर कर्मकांड में पढ़कर स्वर्ग व नरक में उलझे रहें। वे इसलिए होते हैं कि उनमें लिखित ज्ञान के सार को समझकर हम उससे परे जाकर आध्यात्म के पथ पर चलें और मोक्ष को प्राप्त हों। योगेश्वर श्री कृष्ण इस उपदेश द्वारा अर्जुन का आवाहन कर उसे आध्यात्म के मार्ग पर चलने को प्रेरित कर रहे थे। वे उसे समझा रहे थे कि तू जो निष्कर्म होकर कर्म करेगा तो तू इस जीवन मृत्यु के चक्र से मुक्त हो जाएगा, तो स्वाभाविक है कि तू पाप और पुण्य, स्वर्ग और नर्क से भी मुक्त हो जाएगा। अगर आपको मेरे इस श्लोक की व्याख्या पसंद आई हो तो कृपया कर मेरे चैनल the mystic demystify को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। जय श्री कृष्ण।